हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शाश्वत चुकला और आप देख रहे हैं ओम ट्रिक्स योटूब चैनल दोस्तों अगर आप क्लास 10 प्लास 12 चाहे वो यूपी बोल्ड हो बिहार बोल्ड हो इन सभी की तयारी करने के लिए हमारे चैनल ओम ट्रिक्स पर आए हो तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबा लेना और अगर आप कुछ एक्स्टर तयारी करना चाहते हो भी बोल्ड परिक्षा के लिए तो और ज्यादा कोर्स आपको हमारे अन अकेडमी पे दिये गए हैं अन अकेडमी का लिंक फॉलो कर लेजिए डिस्क्रिप्शन में दिया गया है सभी लों का तरके हमें अन अकेडमी पे फॉलो करें और वहाँ पे पूर्स सभी लों देख ले दोस्तों तो बिला समय गवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शाश्वत और आप सभी के लिए लेकर के आ चुका हूं क्लास 12 के फिजिक्स के बहुत इंपॉर्टन कोशन और यह चैप्टर हमारा नया शुरू हो रहा है चैप्टर का नाम है चैप्टर नमर 7 है चैप्टर का नाम है प्रत्यावर्ति धारा पिछले वीडियो में हम बात कर रहे थे चैप्टर नमर 6 कि अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जा करके दोस्तों देख सकते हैं प्लेलिस्ट में आपको शुरुआत से लेकर के आखरी तक यह सभी वीडियो देखने को मिल जाएं तक यह अने वडियो के नोट्रिविकिशन आप सभी को मिल सके हैं चलिए प्रत्यवर्ति धारा बहुवी कल्पी कोशन से स्टार्ट करते हैं फस्ट कोशन वोल्ट मीटर द्वारा मापे गए प्रत्यवर्ति धारा के मेंस का विभाव 200 वोल्ट प्राप्त होता है तो इस वि पूछा गया था बहुत इंपॉर्डंट है नेक्स्ट कोशन है प्रेरिकत्व का मात्रक है तो प्रेरिकत्व का मात्रक होता है ओम और सेकेंड ठीक है प्रेरिकत्व का मात्रक होता है ओम और सेकेंड कोशन नमबर फस्ट प्रेटिक लगा देंगे याला जो प्रस्ण आपका 2018 जाने के इसी वर्स परिक्षा में पूछा गया था एक प्रतिय वर्ति धारा परिपत में आठ ओम का प्रितिरोध तथा छे ओम प्रतिगाद का प्रिरकत्व स्रेडी कम में लगे हैं परिपत की प्रतिभाधा होगी इसमें जो प्रतिभाधा होगी वह आपसे पूछे गई है 2018 में आपका यह प्रसन आया हुआ था दोस्तों परिक्षा में तो इसकी जो धारा होगी वह दोगी 10 ओम ठीक है 10 ओम होगी दोस्तों तो कौनसे वाला उप्शन पर हम टिक लगाएंगे हम अनुनाद की इस्तिती में लसी की आवरति है वह कि 1 अपाउन 2 पाई अंडर रूट 1 अपाउन 1 सी यह इसका करेक्ट आंसर रहेगा तो यह थर्ड वाला उप्शन रहेगा थर्ड वाला उप्शन सही रहेगा इसका थर्ड वाला यह 2010 और 2017 में पूछा गया था कुश्चन नेक्स्ट की तरफ चलते हैं एलसी तथा आर क्रमसा स्वप्रेर का तो धारा धारिता एवं प्रति रोध को व्यक्त करते हैं निमने लिखे सोत्रों में किसका विमे सोत्र आकरतिया नहीं है तो वो होगा दोस्तों CL का किसका होगा दोस्तों CL का होगा ठीक है तो कौन से वाले आप्शन प्रिटिक लगांगा C अपाउन L तो फोर्थ वाले आप्शन पे C अपाउन L याला जो प्रस ने आपका 2018 यानि कि इसी वर्स में पूछा गया था नेक्स्ट कोश्चन है एक स्रेड़ी अनुनादी LCR परिपत में धारिता C से 4 से परिवर्तित की जाती है उतनी ही अनुनादी आवर्ति के लिए प्रेर कत्व L को परिवर्तित करना चाहिए 2016 में कोश्चन पूछा गया था ये वाला तो वो होगा L अपाउन 4 ठीक है L अपाउन 4 इसका करेक्ट आंसर रहेगा तो कौन से वाली आप्शन पर टिक लगाएंगे फोर्थ वाली आप्शन पर टिक लगाएंगे नेक्स्ट कोश्चन है हमारा एक LCR परिपत को परत्यावर्ति धारा के स्रोथ से जोड़ा गया है अनुवाद की इस इस्तिती में लगाए गए विभांतर एवं प्रवाहिद धारा में कलांतर बताई है इसमें आपको कलांतर बताना है 2017-2018 में यही आला प्रसन आया हुआ था बोल्ड परिक्षा में प्रसन में अथवा भी लगा हुआ प्रसन दो प्रकार्ट से पूछा जा सकता है यदि एक LCR परिपत को प्रत्यावर्ति धारा के स्रोर से जोड़ा जाए तो जो अनुवाद की इस्तिती में धारीती है प्रतिगात तथा प्रेरिकत प्रतिगात को कलांतर होगा दोस्तों तो 2018 में याण अनुवाद प्रस्न होगा जो इसमें जो कलांतर होगा जूण ने होगा जी रो इसका करएक्ट उन्सदी एग जूण से फिछीडरू नहीं कहेंगे जूण ये लिखेंगे तो तो लूण ये प्रतिगागेक्षान को पर्रफ चलते हैं को 2014 में आया हुआ था प्रस्ट तो जो सक्ति होगी वो लगे में जिस कोंड पे निर्भर करता है जो शक्टे होगी सक्ति जिस कोंड परनि रही होंगर करती है प्रसन बहुत important है इसमें जो fourth wall option है वो correct है next अधिलगू आ गया एक question अधिलगू की चलो बात कर लेते हैं एक question की एक प्रत्यवर्थी धारा परिपत में विभांतर का वर्ग माध्यमूल मान 220V विभाव का शिखर मान क्या होगा विभाव का शिखर मान पूझा गया इसका correct answer एक वोल्ट जरूर लगा देना आखरी में ठीक है यह देखो यह आप पे ठीक है तो 2014 में question पूछा गया था तो इस वीडियो के लिए इतना है दोस्तों जितनी प्रस्न मैंने आपको बता है यह आप कर दोस्तों जिए बता है यह आपको work